Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको ब्लाउज़ के बैक साइड में ये जो टक्स पॉइंट लगाते हैं ये क्यों लगाते हैं और जैसे इसका जैसे क्या उपयोग होता है, ये इस वीडियो में मैं आज पूरा डिटेल्स में बताने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को आप पूरा देख लो। और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब देखिए यहाँ पे जब हम बैक साइड में टक्स पॉइंट लगाते हैं, बैक साइड में जब हम टक्स पॉइंट लगाते हैं तब हमें क्या करना पड़ता है, जैसे यहाँ पे हम जब टक्स लगाते हैं तो यहाँ पे आप सेंटर से इस तरह से साढ़े तीन चार इंच तक आप टक्स पॉइंट जो है वो लगा सकते हैं। जैसे आपको बैक साइड का सेंटर निकालना है, साढ़े तीन चार इंच आप लगा सकते हैं। नहीं तो मैं बहुत सिंपल तरीका आपको बता देती हूँ। यहाँ पे जो हमारे शोल्डर रहते हैं, शोल्डर का हमें सेंटर निकालना है और सेंटर के ऊपर हमें ये टक्स पॉइंट जो है वो लगाने हैं। उसके बाद ये जो टक्स पॉइंट लगाते हैं यहाँ पे हमें साढ़े तीन चार इंच से साढ़े तीन चार इंच, यहाँ पे कमर का नाप ज़्यादा होगा, यहाँ पे आप चार साढ़े चार इंच पे भी लगा सकते हैं। इसकी लंबाई भी हम लेते हैं चार इंच साढ़े चार इंच पाँच इंच तक लेते हैं। इसका क्या हो जाता है, जब भी आपके ब्लाउज़ जो है, यहाँ पे हमारा जो ब्लाउज़ है ये शोल्डर जो होते हैं ये आगे के साइड में आ जाते हैं, ये आगे के साइड में आते हैं तब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टक्स पॉइंट को बढ़ाना है। जितने हमारी टक्स पॉइंट की लंबाई होगी, ये देखिए यहाँ पे मैं आपको ब्लाउज़ की टक्स पॉइंट की लंबाई भी नाप के दिखाती हूँ। यहाँ हमारी ये पौने छः इंच आती है, यानी कि छः इंच लिया है क्योंकि यहाँ पे हमारा सिलाई में चला गया है। तो यहाँ पे इससे क्या हो जाता है, डीप गला हो डीप गला होता है, ये शोल्डर जो है कभी-कभी ब्लाउज ढीला रहता है, शोल्डर डीप गला होता है, तो इसके कारण क्या हो जाता है, ये शोल्डर जो है वो आगे के साइड में झुक जाते हैं, जैसे ब्लाउज आगे के साइड में आ जाता है। इसीलिए आपको ये टक्स पॉइंट जो है यहाँ पे आपकी कमर की फिटिंग भी अच्छी आती है। जब हम ये दोनों टक्स देते हैं तो यहाँ पे कमर की फिटिंग भी अच्छी आती है, ब्लाउज़ भी अच्छा बैठता है और यहाँ पे आगे के साइड में हमारा ब्लाउज जाता होगा ज़्यादा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो लंबाई है, जो बैक साइड की लंबाई है टक्स पॉइंट की, उसको बढ़ाना है। अभी यहाँ पे ये जो लंबाई हमने दी है छः इंच, ये बहुत ही बहुत लंबाई, क्योंकि ऑलरेडी ब्लाउज़ की लंबाई भी ज़्यादा है। चौदह इंच हमारे ब्लाउज़ की लंबाई आती है, चौदह इंच ब्लाउज़ की लंबाई आती है, तो इससे हमें क्या करना पड़ता है, आधा या पौन इंच हमें एक्स्ट्रा लेना पड़ता है। तो यहाँ पे हमने तैयार चौदह इंच ली है, तो इससे ये लंबाई जो है ये इस तरह से हमने छः इंच पे ली है। अब देखिए जब भी आप ये गला जो है, ये टक्स पॉइंट लगाने से ये गला भी अच्छा आता है, फिटिंग भी अच्छी आती है। कमर में ढीला हो तो यहाँ पे कमर में जैसे इस साइड में जैसे टक्स पॉइंट नहीं लगाएंगे तो ये इस साइड में ऐसा हो जाएगा, ब्लाउज़ उलट जाएगा। तो यहाँ पे आप टक्स पॉइंट लगाते हो, यहाँ पे आपको इस तरीके से टक्स पॉइंट लगाना है। ये देखिए क्वार्टर इंच, कभी कभी क्या हो जाता है, जैसे आपकी पट्टी जो है इस तरह से ब्लाउज़ बैक साइड में उल्टा हो जाता है, तब आपको इसकी जो है ये आधा इंच पे आपको देनी है। इससे क्या हो जाता है, आपका जो ब्लाउज़ है कमर में एकदम परफेक्ट बैठता है। यहाँ पे भी ये गले में एकदम परफेक्ट बैठता है और जब आगे के साइड में जाता है तो यहाँ पे आपको इसकी लंबाई जो है वो बढ़ानी है, इसका आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको ब्लाउज़ के बारे में, बैक साइड के टक्स के बारे में बताया है। जितना ये इस साइड में लिया है उतना ही हमें इस साइड में लेना है। इसका पहले हमें सेंटर लेना, सेंटर निकालना है। सेंटर से जितना इस साइड में लिया है उतना ही आपको इस साइड में लेना है, नहीं तो शोल्डर का आपको सेंटर निकाल के फिर फिर आपको टक्स पॉइंट देने हैं। अब मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको टक्स के बारे में बताया है। इसमें जो भी समझ में नहीं आया होगा आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बना के फिर से आपको समझाऊंगी। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.